नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super ias पर। सो CPEC एक बार फिर से सुर्खियों में आया है और इस बार ऐसा बताया जा रहा है कि कई सारी ऐसी लोकेशंस हैं CPEC की जहां पर Chinese Army बेसिकली pakistan की आर्मी के लिए बंकर्स बना रही हैं CPEC के आड़ के अंदर। यहां पर आप लोग देख सकते हैं टाइम्स नाउ की ये वाली खबर है, Chinese soldiers are building infrastructure for Pakistani army in POK and other areas. बल्कि हिंदुस्तान की भी खबर आप लोग यहां पे देख सकते हैं कि CPEC की आड़ में बड़ी साजिश रच रहा है चीन, पाकिस्तानी सेना के लिए तैयार कर रहा है बंकर। तो सबसे पहले तो हम लोग समझेंगे कि what are the various areas जहां पर इस तरह की डेवलपमेंट्स देखने को मिली हैं, ये रिपोर्ट किसके द्वारा पेश करी गई है वो भी जाना जाएगा, and more importantly what are the various reasons जिसके चलते ये हमें देखने को मिल रहा है, उस चीज के ऊपर भी हम लोग फोकस करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है so please do that, so that आपको हमारी सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलते रहें। ऑल राइट, तो आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं CPEC का जो प्लान्ड रूट है वो यहाँ पे दिखाया गया है। ये काशगर चाइना से शुरू होता है और उसके बाद ये जाता है ग्वादार तक, जो कि आपको मालूम है अरेबियन सी में देखने को मिलता है। नाउ यहाँ पर ये वाला जो एरिया है ये pok का एरिया है, ये वाला जो एरिया है this is somewhere around Sindh जो pakistan का प्रोविंस है, और ये वाला जो एरिया है ये आपका pakistan का जो अगेन एक और प्रोविंस है balochistan के नाम से। तो जो यहाँ पर सबसे पहले तो रिपोर्ट है वो दी गई है इंडिया की कुछ सिक्योरिटी एजेंसीज के द्वारा, जिन्होंने गवर्नमेंट को इन्फॉर्म किया है that a Chinese construction company, उन्होंने अपने दफ्तर बनाए pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर में, and they were controlling work being executed in areas adjoining Muzaffarabad and Athmuqam. Muzaffarabad और आथमुकम बेसिकली दोस्तों pok के एक मेजर डिस्ट्रिक्ट्स में आते हैं जहां पर कि ये वाला काम चल रहा है। बताया जा रहा है कि Chinese firms have carried out the construction in POK in the past too, लेकिन पहली बार ये चिंता का विषय इसलिए बना है because इस बार जो यहां पे प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं वो एलओसी यानी कि लाइन ऑफ कंट्रोल के काफी ज्यादा नजदीक हमें देखने को मिल रहे हैं। इसमें कई सारे बंकर्स हैं जो कि पाकिस्तानी आर्मी के लिए Chinese Army के द्वारा बनाए जा रहे हैं। Chinese engineers are not only working on the CPEC but they are also involved in defence projects for the Pakistani army in Pakistan occupied Kashmir, Balochistan and Sindh. अगर हम लोग लोकेशंस की बात करें, सबसे पहले pok की बात करते हैं तो ऐसा बताया जा रहा है कि 10 से 12 चाइनीज पीपल्स लिबरेशन आर्मी के अधिकारी हैं, कुछ पर्सोनल हैं who have been spotted at Sharda in POK। आपके सामने मैं मैप पे दिखाता हूं लोकेशन, ये आप लोग देखिए, ये लोकेशन है शारदा की जो कि pok में फॉल करती है।
And they have been working to build the underground bunkers for the Pakistani army. यहाँ पर कोई इमेजेस या कोई सैटेलाइट इमेजेस भी सामने नहीं आई हैं, लेकिन हाँ जो रिपोर्ट है क्योंकि वो इंडिया की सिक्योरिटी एजेंसीज के द्वारा दी गई है, इसीलिए इसको हम लोग क्रेडिबल मान सकते हैं। बल्कि ये वाला जो एरिया है यहाँ पे pakistan की जो 40 फ्रंटियर फोर्स है वो आपको देखने को मिलती है very close to the LOC, और वहीं पर उनके लिए ऐसा बताया जा रहा है कि अंडरग्राउंड बंकर्स को बनाने का काम चल रहा है। इसके बाद एक और चिंता का विषय यहां पर यह भी है, there is a place called as Neelam Valley. आपको मालूम होगा, शायद आपने कभी नाम सुना हो, तो नीलम वैली काफी ज्यादा स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट एरिया माना जाता है और यहां पर भी there are 10 to 15 Chinese engineers who are building bunkers for the Pakistani army. ये जो है, ये जो नीलम वैली वाला एरिया है दोस्तों, इसके पास में एक जगह आती है जिसका नाम है फुलावाई, जो कि 12 किलोमीटर साउथ ईस्ट में आती है और ये वही इलाका है जहां से बहुत सारे आतंकवादी बेसिकली कश्मीर के अंदर घुसपैठ करते हैं, इन्फिल्ट्रेशन करते हैं और इसीलिए यहां पर अगर बंकर्स बनाए जा रहे हैं तो ये भी काफी चिंता का विषय बन जाता है। ये दोनों की दोनों लोकेशंस pok की हैं। इसके बाद की जो लोकेशन आपको हम दिखा रहे हैं ये दोस्तों सिंध का एरिया है। सिंध के एरिया में facilities have been spotted in Ranikot in Sindh. ये वाला एरिया रानीकोट का है जो कि नवाब शाह से काफी नजदीक पड़ता है और हैदराबाद से काफी नजदीक पड़ता है और यहां पर भी आपको बंकर्स देखने को मिले हैं। अगेन ये वाला जो पूरा का पूरा एरिया है ये कराची पोर्ट के भी काफी नजदीक पड़ता है। एंड फाइनली pakistan का एक मेजर कैंटोनमेंट एरिया जो कि balochistan में देखने को मिलता है, that is the Khuzdar cantonment area, वहां पर भी कई सारे आपको बंकर्स देखने को मिले हैं, इस तरह की कंस्ट्रक्शंस देखने को मिली हैं इन द सेंट्रल balochistan, जहां पर ऑलरेडी pakistan का एक मिसाइल रेजिमेंट आपको देखने को मिल जाता है। ये वाला वो एरिया है खुजदार का, यहां पर आप देख सकते हैं ग्वादार है और यहां पर आप देख सकते हैं कराची है। तो ये कुछ लोकेशंस हैं जहां पर हमें इस तरह की अनयूजुअल कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी देखने को मिल रही है। The big question to ask is कि ऐसा असल में क्यों हो रहा है। इस चीज को लेकर किसी भी मीडिया एजेंसी के द्वारा, किसी भी रिपोर्टिंग के द्वारा कोई प्रॉपर रीजन सामने नहीं बताया गया है, लेकिन कॉन्टेम्पलेशन करी गई है कि इसके पीछे तीन बड़े कारण हो सकते हैं। पहला कारण क्या है, आपको मालूम है जो CPEC है उसको काफी सारे सिक्योरिटी थ्रेट्स देखने को मिले हैं। पिछले एक डेढ़ साल में काफी सारे अटैक्स हैं जो कि चाइनीज नेशनल्स के ऊपर हो चुके हैं। So there is a possibility कि चाइना जो है वो अपने लोगों के लिए थोड़ा चिंता में है और इसीलिए वो इस तरह के बंकर्स यहाँ पे बना रहा है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं security threats to CPEC worry Beijing. ये कहानी कोई इस साल की नहीं है, इवन तो खबर इस साल की है, लेकिन ये कहानी काफी लंबे टाइम से हम लोग देखते आ रहे हैं। सेकेंड कारण यहां पर यह भी हो सकता है कि शायद pakistan की आर्मी को हेल्प करने की कोशिश कर रहा है चाइना, सो दैट CPEC जो कि अभी तक बहुत सारे डिलेज में फंस चुका था वो यहां पे सक्सेसफुल हो सके।
CPEC आपको मालूम होगा कि कॉन्टेम्पलेट किया गया था कि CPEC बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा, लेकिन अभी भी CPEC में बहुत सारी हमें नेगेटिव न्यूज देखने को मिलती है। Delay in CPEC projects, sowing frustration in Pakistan China, इस तरह की रिपोर्ट्स आए साल बर साल सामने आती रहती हैं। So there is a possibility कि यहाँ पर पाकिस्तानी आर्मी को हेल्प करने की कोशिश करी जा रही है सो दैट CPEC जो है वो यहाँ पे सक्सेसफुल हो सके। और तीसरा कारण जो कि यहाँ पर बन सकता है वो ये है, CPEC जो है वो लोकल लोगों में बिल्कुल भी पॉपुलर नहीं है। अगर हम बात करें pok के लोगों में, वो लोग भी इस चीज को लेकर नाखुश हैं। अगर हम बात करें balochistan के लोगों में, तो वो लोग भी इस चीज को लेकर काफी नाखुश हैं। बल्कि ग्वादार के आसपास तो हमें काफी बार प्रदर्शन और प्रोटेस्ट देखने को मिलते रहते हैं। So again this is also a possibility कि शायद उन लोकल लोगों को चुप करवाने के लिए यहाँ पे CPEC के तहत ये वाले आर्मी के लिए बंकर्स बनवाए जा रहे हैं। ऑल इन ऑल CPEC की जो प्रॉब्लम्स है वो खत्म नहीं हुई हैं, क्योंकि CPEC की प्रॉब्लम चाइनीज नेशनल्स के लिए भी है, पाकिस्तानी आर्मी के लिए भी है और pakistan के लोगों के लिए भी है। सो किसी भी चीज को टैकल करने के लिए यहां पर ये वाली कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी हो सकती है। एग्जैक्ट कारण नहीं मालूम है, लेकिन हाँ ये न्यूज काफी क्रेडिबल है कि जी हाँ CPEC के तहत अब pakistan जो है, सॉरी चाइना जो है वो पाकिस्तानी आर्मी के लिए भी इंफ्रास्ट्रक्चर को खड़ा कर रहा है। आपको ये डेवलपमेंट कैसी लगी डेफिनेटली बताइए कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना जाएगी और हम लोग वर्ल्ड में थर्ड लार्जेस्ट स्टैंडिंग आर्मी कहलाए जाएंगे। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। अपनी राय डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। जाने से पहले बता दूं दोस्तों, हमारी जो क्लास एट्थ की ज्योग्राफी एनसीईआरटी सीरीज है वो समाप्त हो चुकी है। क्लास नाइन्थ की सीरीज शुरू होने वाली है कल से। इसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं। ऑल्सो testbook आपके लिए साल का सबसे बड़ा सेल रन कर रहा है दो दिन चौदह और पंद्रह अगस्त को, जिसमें एक लकी विनर को मिलेगी ह्यूंडई सेंट्रो गाड़ी और बाकी जो भी अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप लोग ले सकते हैं using my special referral code A two sir. Effective cost जो आपको पड़ेगा वो पड़ेगा फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज पर मंथ और इसमें आपको इंडिया के टॉप इंस्टीट्यूट से पढ़ने का मौका मिलेगा using a single subscription. Study notes मिलेंगे, मॉक टेस्ट मिलेंगे, हमारे द्वारा भी आपको लेक्चर्स अवेलेबल करवाए जाएंगे। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.